नमस्कार आप सब्सक्राइब क्राइम फ्री भारत में स्वागत है और हम यह मीटिंग को चालू कर रहे हैं अभी मात तीन सदस अब तो पांस सदस वीचे मैं देख पा रहा हूं कि वो मेटिंग में हैं तो मैं आप सब लोगों को धन्वाद देता हूं कि आप लोग बड़ी मैनस से काम कर रहे हैं और हम हजार का आंकड़ा अभी इतने जल्दी हम लोगों ने छू लिया है हम लोग उसके बहुत मजदीक हैं तो इसमें मेरा ये मानना है कि हम कैसे सभी समास सेवी संथनों को सभी देश प्रामियों को सभी देश भक्तों को जो किसी भी प्रोफेशन के हो, किसी भी छेतर के हो, चाहे वो किसान हो, चाहे वो मजदूर हो, चाहे वो इंड़ेश्टलिस्ट हो, चाहे वो प्रोफेशनल्स हो, बकील हो, डॉक्टर्स हो, कोई भी हो, इंजिनियर्स हो, समासे भी हो, तो हर व्यक्ति अपने फील्ड में अच्छा काम कर रहा है हमें जिन ऐसी संस्ताओं को हम जानते हैं उनकी हम सूची बनाएं और एदि आपको लगता है कि वो आपसे ज़्यादा बड़े व्यक्ति हैं और आपको उनसे बात करने में जिज़क हो रही है तो उनका नाम और नमबर आप मेरे पास भेद दीजिए और केवल उनको इतना बता दीजिए कि हम जो है वो हमसे बात कर ले या हम उनसे बात कर ले ऐसा करने से जो आपकी जिज़क है कि इतने बड़े आदमी से हम कैसे बात करेंगे वो जज़त का जो है निकाल निकल आएगा और ये चीज हमें मानना पड़ेगी कि क्राइम फ्री भारत का ये मानना है कि जो वेक्टी जो कुछ भी कर रहा हो हमें उसमें कोई बदलाव नहीं करना है हमें केबल जो है उसको सपोर्ट करना है क्योंकि हर वेक्टी अपनी इक्षा सक्ति के हिसाब से जो कुछ संभव है वो वो करने की कोशिस करता है और उसके पास जो बुद्धी है जो सोच है जो संसाधन है उनके साफ से वो भी समाज सेवा समाज देश सेवा जो कर सकता है गरीब सेवा वो करता है लेहाजा हमें किसी की भी समाज सेवा को किसी की भी सोच को छोटा बड़ा कहने का हक नहीं है हमें उन सभी की इस्तुति करना है प्रिसंसा करना है और अपने साथ जोड़ना है क्योंकि आइसोलेटेड होकर हम मैंसे कोई भी लक्स वेधन नहीं कर पाएगा तो एदि हम चाहते हैं कि क्राइम फ्री भारत जमीन पर उतरे तो हमारे पास केवल एक ही विकल्प है और वो विकल्प है कि हम जो है वो सभी समास सेवीर संथन सभी लोग सभी प्रोफेशन सभी जातियो धरम के लोग उनको अपरोच करें और उनको जोड़ें और जो हमने संकल्प लिया है पहला संकल्प है कि हमें प्रति दिन दस लोगों को जोड़ना है और नौ दिन तक जोड़ना है इस तरीके से 90 लोग जोड़ेंगे आप किसी व्यक्ति के लिए energy level कमजोर होने के कारण दस व्यक्ति को जोडने में उसे दिक्कत महसूस हो रही है तो उसके लिए एक दूसरा सा बहुत soft option चुना गया है कि आप दिन में केवल एक ही व्यक्ति को जोड दीजिए लेकिन फिर आपको 90 दिन तक जोडना पड़ेगा तो कुल मलाके आपको 90 व्यक्ति ही जोडना है फिर उससे कम energy वाला यह दि कोई व्यक्ति है तो उसके लिए भी option कर दिया है कि जो आप दो दिन में एक व्यक्ति को जोड दिये लेकिन फिर आपको 180 दिने कवायत करना पड़ेगी और इन तीनों ही परस्थितियों में आप जो है केबल 90 लोग जोड रहे हैं और जब आप लोगों को जोड रहे हैं तो ये ध्यान रखें कि वो उर्जावान लोग हों एदी वो ऐसे व्यक्ति हैं जिनोंने जिन्दगी पर तपस्या की है किसी ना किसी काम में वो लगे रहे हैं उनका जिन्दगी एक मसाल है उनसे जुड़े और हुए लोगों की संख्या भी जादा है तो एदी हमें ऐसे उर्जा केंदर मिल जाएंगे तो हमारी ये जर्णी फास्ट जो है सौ करोड तक पहुँच जाएंगे अब एक समस्या उसमें आ सकती है कि जिस व्यक्ति से आप बात कर रहे हैं वो आपको लगता है कि आपसे उम्र में बहुत बड़ा है तजर्वे में बहुत बड़ा है और आपको लग रहा है कि उससे बात करकी आप उस तरीके से उसको संकल्पित नहीं कर पाएंगे तो फिर आपके लिए विकल्पी जादा अच्छा है कि उसका नाम नमबर सेयर करिए मुझे बताईए उनको भी बता दीजे कि साब डीजी साब का फोन आएगा और मैं पहल करकी उससे बात करूँगा उनको जोडूँगा और उनको संकल्पित भी करूँगा तो मैं अपने सभी साथियों से जो कि अब लगवग हजार होने को जा रहे हैं मैं उनसे अन्रोध करता हूँ कि आप किर्पिया जो है जो संकल्प आपने लिया है और आप हमने आपके संकल्प आसान भी कर दिये हैं तो चाहे पहला संकल्प हो कि आप 10-10 लोगों को 9 दिन तक जोड़े या दूसरा संकल्प हो एक विक्ति को जोड़े 90 दिन तक और या दो दिन में एक विक्ति को जोड़े लेकिन 180 दिन तक 6 मेने तक एक अवायद चलेगी इनमेंसे जो भी विकल्प आपको अच्छा लग रहा है उस विकल्प का पालन करिए मेरा ये मानना है कि आपको उपर अंग्रेजों के सभी कानून जो है ना लाद दिये गए हैं जो बेवस्ता लॉट सिप की है आपके उपर वो लाद तोप दी गई है और राज सत्ता भी आपकी अपनी नहीं है वो आपके बोड से तो चुने जाते हैं लेकिन आपको रिप्रेजेंट नहीं करते हैं तो हम और आपकी हैसियत एक बोड देने वाले गुलाम की हो गई है अब हमें ये हैसियत बदलना है हमारे द्वारा चुनाओवा प्रतिनिदी छदम रूप से जीत रहा है मैं आप सभी लोगों से अन्रोथ करता हूँ कि जो बात हमने अभी कही है जो मैं योगेंद जी से बातचीत मैंने की है मैं आप सभी लोगों से अन्रोथ करता हूँ कि उसमें बड़े बिस्तार से और चुकि उनका खुद का सुभाव सरल था तो मुझे पूरी बात समझाने का मौका अच्छे डंक से मिल गया मैं चाहूंगा कि उस जो है वीडियो आडियो को आप जरूर सुनिए मेरे क्याल से आपके अधकांस जो है वो डाउट किलियर हो जाएंगी अंग्रेजोने किस तरीके से सटता की वो किलियर हो जायेगा और अब हमारे पास क्या बिकल्ब है वो बिकल्ब केबल उर्जा लेबल का है हम सभी वर्ग के लोगों को सभी प्रोफेशन के लोगों को सभी जाती और धर्म के लोगों को हमें एक सूत्र में पुरणा होगा क्योंकि हर जाती और हर धर्म के बेक्ति को मूर्ख बनाया जा रहा है और कोई उनके का ठेकेदार बन रहा है तो वो जाती और धरंग कोई भी क्यों ना हो उनको धूरता पुर्बक मूर्ग बनाए जा रहा है ये लोग जो है अपने बच्चों को पॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाएंगे विदेश में पढ़ाएंगे लेकिन आपके बच्चों को मदर्से में पढ़ने के लिए मजबूर करेंगे और उस मदर्से में बहुत फल्तू की बकवास पढ़ाई जा रही है कि आप जो है किसी को जो है ये कहेंगे कि हमारा धर्म नहीं मानोगे तो तुम काफिर हो और हम जो है आपका सिर्धर से अलग कर देंगे और हमें जन्नत मिलेगी बहतर हुरे मिलेगी ये मूर्ख बनाने की पराकास्टा है ये मूर्ख बनाने की पराकास्टा है हमारे सभी जातिके और धर्म के व्यक्तियों को ये बात समझना चाहिए इन राजनेताओं ने अपने उल्लू सिधा करने के लिए आपको जाति और धर्म में बाटकर वो आपके नेता बन गए है जबकि ना उनकी सिक्षा है ना सोच है ना नियत है और वो भरभर के पैसा खर्च करके चुने जा रहे हैं तो पहले दिन से रिटर्न और इंविस्टमेंट पर काम करते हैं ये उनकी मजबूरी है तो अनिता जी आप कुछ कहना चाहती है जी नमस्कार आज का आपने वो से संग्था है जो हमने जिसमें सभी समा से भी संक्तरों को जोडने की बात कहिए है हाँ देखा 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 है कैसा लगा अने जब दूटी में फ्री थी में उस समय मैंने देखा थोड़ा बच गया था तो अभी में राच को अभी कंप्लिट करूंगी उसको इसलिए वो मैं लाइप नी कर पाई जितना में उसके साथ में एक औरियो है जिसका हमने नाम दिया है कॉंग्रेस का बंड़ा फोन हाँ मैंने देखा मुझे अच्छा लगा पर अभी कुछ जैसे राजडेतिक चीज़ों पर आप बोलते हैं तो चुकि मैं अभी जॉब में हूँ तो एक मर्याद है कि अंदर उसको वो मतलब लाइक नहीं कर पाती हू जो आपके कंडक्ट रूल का वाइलेशन है मैं स्वयम जो है कदकारी रहा हूँ सिर्सस्त पदपे रहा हूँ मैं मुझे इस बात का हमेशा ध्यान रहता है कि हमसे सभी तरीके के लोग जुड़े हैं जो अभी सास की सेवा में हैं वो भी जुड़े हुए हैं और इसलिए हम किसी कानून का उल्लंगन करेंगे और आपको किसी दिक्कत में नहीं बसाएंगी आपके प्रुद कोई वरजी मुकतमा कायब नहीं कर सकता है और यदी हमने संकल लेकि नौ दिन तक जोड़ लिया है लोगों को तो दसमें दिन आपके प्रुद कुछ नहीं बिगार सकता है तो अगर मैं कर दो तो कोई दिक्कत तो नहीं है अरे भाई आप तो कमेंट कर रहे हैं उन्हें ने तो एथार्त में कर दिया कि नहीं सही बात कहने में कोई दिक्कत नहीं यह पर सामने वाले ने तो सीधा-सीधा आपके उपर गुलामों के नियम थोब दिये उन्होंने तो सीधा-सीधा जो बेवस्ता है जो की आपके उपर सासन करने के लिए बनाई गई थी जो कि लॉड़ थी देवयार not accountable to you यू और वो निर्णय लें गलत निर्णय लें उनकी मरजी और आप गुलाम जैसी आपकी हैसियत उन्होंने तो बना दी और खुद तो सत्ता का वोकस होगा लेकिन आपको उन्होंने एक गुलाम बना दिया और उल्टी आपको घुटी पला दी कि आप सुतंत्र हैं और इसल जब आप जो है अंग्रेजों के गुलाम थे तो आप उनको चुनोती भी दे पाए थे वो नियम कानून का ढखोशला करते हुए फालतों की कोर्ट की प्रोसीडिंग करके आपको फांसी की सजा पर चड़ा देते थे और हमारे लोग हस्ते हस्ते फांसी पर चड़ जाते थे आज जब ये सरकार हमारे बोर्ट से चुनी हुई है इसने हमको कितना भाहिकरांत कर दिया है कि हमारी जुरत नहीं है कि हम मुझ खोले तो मैं ये कह रहा हूँ अंग्रेजों के समय में जो आप गुलाम थे आज आप उससे बड़े गुलाम हैं ये बात यदि हमको समझ में आएगी तो हम अपने आपको परवर्थित माहोल के लिए काम कर पाएंगे और हम तो आपको ऐसा मॉडल दे रहे हैं जिसमें आपको कु तब जब सो करोड हो जाएंगी उस समय थाली बजाकर दीपक जलाकर जो आपका एज एस इतिजन राइट है विकार यूँ और एफ बोटर आलसो यूँ आर सिटीजन आलसो तो आपकी तीन कैपिसिटी हो सकती है आप एक सास्की अद्यकारी है यूज आरे बोटर एन यूज जिसको आप बोट दे रहा हैं वो आपका theoretically representative है चाहे वो आपको represent ना करके political party को represent कर रहा हो और हमेशा political party का ही पट्टा अपने माथे पर लगाये हुए हो लेकिन हमें ये बात समझना पड़ेगी कि theoretically कम से कम वो आपका representative है तो आपको अपने representative से अपने citizen के तहत क्या सही है आपके लिए उसकी मांग करने का अदकार है तो वो भी किसी conduct rule का violation नहीं है तब भी हमें अपने दहरी को नहीं करना है हम अपने छजे पे अपनी छत पे अपने चबूतरे पे अपने आगन से जो भी जिसके पास जगए है वहां से हम थाली बजाकर संख नाद करेंगे दीपक जलाकर अदकार को दूर करेंगे ग्यान का प्रसारण करेंगे और छोटे छोटे बुडियो के माद्यम से अपने से वजचित करके रखा है और यदि वो नहीं मानते हैं तो मेरा जो स्लोगन है कि हे पार्थ गांडी उब उठाओ ये धरमहद है इसे करना ही होगा अन्था तो मैं एक धनुदारी के रूप में याद नहीं किया जाएगा तुम एक कायर के रूप में याद किया जाओगे य क्रिष्ण जी की भाषा है अर्जुन को जो उन्होंने कही थी मैं तो सद्धसा उश को रिपीत कर रहा ह। हो तो महावारस की है तो मेरा सिर्फ इतना ही कहना है कि फिर धरमयुद करना भी होगा और धरमयुद को जिताएंगे और 545 सीटव पर जिताएंगे और इन में से अधकांस लोगों के बलब हारेंगे नहीं बलकि अधकांस लोगों की जमाने चाहते होंगी विजब्त हुंगी यह धी हम जो है संकल्पित हो के काम करेंगे यह थी हम मैंसे संकल्प तो भी कोई ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा छोटे कुछ लोगों के जो ना करी करने से भी बायान लार्ज सभी जो है लोग जीतेंगे और जो है जो धूरता पूर्बग सडेयंत पूर्बग जो मैंने योगन जी केस में बताया कि कैसे कैसे लोग जीतते हैं हम जो है जीत पा सब्सक्राइब करते हैं कि मेरा धरम है कि मैं आपको तकलीब में ना डालू मेरा धरम है कि मैं आपकी रक्षा करते हुए आपको लक्ष तक ले जाओं और बहुत हमें को खर्चा पड़गा तो हमें भी फिर जो ना कई से चंदा करनाً पड़एगा तो जो धंदे आके फर old दिक करना होगा लिएजा मैं किसी तरीके के खर्चे के ब्रुद्द में होऊं हलाकि से मित आप 10 रुपए भी मांगेंगे तो आपके पास 1000 करोड रुपए हो जाएगा और 10 रुपए तो एक विकारी भी देदेगा लेकिन मैं सिद्धान्तता खर्च भीहीन विवस्ता का बहुत समर्तक हूँ तो जब तक आँ जरूरत पड़ेगी वहां करना भी पड़ेगा ना तो ज आगे जरूरत पड़ेगी तो परिस्थिति के देखते हुए एडिस्ट करेंगे भाई आप से जो है ना जुड़ने वालों की संख्या दिर प्रति दिन बढ़ रही है मैं तो कहा यदि आप 100 करोड पर पहुंचे हैं और मात 10 रुपए जो की एक मिकारी भी दे सकता है आपक मानि की चिंता क्यों करना है धन की चिंता नहीं करना है धन लेने के लिए अब को आडानी और अंभानी की जरूरत नहीं पड़ेगी तो मेरा केवल इतना ही मानना है कि हम सब लोगों को इस पेसली जो जड़ा तो से सीनियर टाइप के हैं जैसे हमारे सालिक राप जी है आप भी हैं मैं फ्रत्ना करूंगा कि आप लोग सूची बनाएं और सूची बनाके जो है हर व्यक्ति को जो कि हमें से हर कोई कुछ नौं अच्छा है और उसकी बर्सों की तपस्या है यदि हम इन तपस्यों को जोड़ लेंगे तो हम जल्दी से 100 करोड तक पहुच पाएंगे और फिर जो है हम सासन और प्रसासन को कुछ भी गलत नहीं करने देंगे बलकि वुल्टा उन्हें हम प्रेरत करेंगे कि जो हमारी सोच है उसके अनुरून नियम कानून बनाएबू हलाकि वो अपरादियों को दुबले पतले चरत्र के लोगों को टिकेट बाटके उनको इखटा किया है तो वो कितनी हमारी बात मानेंगे मैं विस्वास से नहीं कैसिता हूँ यदि वो हमारी बात नहीं मानेंगे तब हमें उन्हे पराज़त करने के अलावा और कोई विकल्प हमारे पास सिस नहीं रहेगा लहाजा हम उस विकल्प को एक्साइज करेंगे और हमारे जेहन में हमेशा ये बात रहेगी कि यह धरम्युद्र है तो किस्न वगवान ने जो कहा है हे पार्थ गांडी उठाओ यह धरम्युद्र ह इसे लड़ना ही होगा अन्ता तुम एक धनुत्दारी के रूप में नहीं जाने जाओगे दुनिया तुमें एक कायर के रूप में याद करेगी तो यदी कुछ गरवड हो रहा है इस देश के साथ तो हमें जुड़कर हमें जो है उस आवेवस्ता को ठीक करना ही होगा ये हमको बुद्दू बना रहे हैं जाती ओ धरम के अधार पर लड़ा रहे हैं और हमारा एक्स्प्लाइटेशन हो रहा है और ये सब लोग हमें गरीब भी बनाना चाहते हैं और दारू खोर भी बनाना चाहते हैं जिससे हमारे बोट को ये फिरी भी पैसे बाटकर साड़ी बा लेकिन मैं आपको बता दू एक्साइज से ज़्यादा उनके लिए ये महत्पूर्ण है कि यदि पूरा भारत बस दारूख और हो जाए तो उसे एक बोटल से खरीदा जा सकेगा उसका बोट को खरीदा जा सकेगा सर ये तो हो गई नेताओं की बात लेकिन एक ट्रेड और जो चला आया है नेताओं के साथ में बिना नाम लिये में आपको बता देती हूं सर कि एक कोई साथ भी थी उनका काम मंत्री जी बड़े संबान के साथ कर रहे थे और उनका संबान भी करते थे लेकिन उनके मातलों जो चेला था वो आके कान में कहता है सर ये 3,000,000 का काम है आप ऐसी कर दे रहे हो इनका साथ भी है तो क्या हुआ तो मुझे लगता है कि हम लोगों ने कहा था कि हम खतम करेंगी तो शालिग राम जी को मुझे अभी आहमान किया है मुझे विश्वास है कि वो उसे सुन रहे होंगे तो उसको जमीन पर वतारने में वो अपनी पूरी सक्ती लगाएंगे अभी उन्होंने जो है दिन में एक विक्ति को जोड़े का जो संकल्ब जो दूसरा विकल्ब था मुझे लगता है सालिक राम थोड़ा बहुत बिलता है देशर गुड़ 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 नहीं लेकिन हमारे और आप में एक फरक यह आएगा कि हम जो है ज्यादा जो ऐसे तपस्वी लोग हैं जिनकी जिन्दगी भी अपने आप में एक तपस्या रही है और उन्होंने अपनी मेहन से सुगमता होगी और हमें भी उसमें फाइदा मिलेगा ऐसे लोगों को ज्यादा है अप्रोच करना है और इस तरीके की मीटिंग में जब बोलोग आके बोलेंगे तो उनसे जुड़े हुए लोग जो हैं उनके उपर बहुत सकारात्मक असर आएगा और उनसे तो हम जो है ना पर मीटिंग की थी बैसी मीटिंग जो है ना होना चाहिए और उनसे बात्चीत करने भी मजा आएगा जैसे जो यूगंद जी से जो आज बात हुई है उसमें मुझे अनन्द आया है वो बहुत अच्छा वीडियो बनाया है वो जो है जो इस्ट्रीम आड पर हमारी बात हु अच्छा सब्सुग है ठीक है मैं चोड आदमी जो अदमी इस तिविटी में रहता है ना सर वो तो उसके बीव भी अच्छे वोते हैं और बात भी अच्छी होती है विल्कुष वो उसका कुछ ना कुछ इंप्यक्ट होता है फिल्कुष साइए तो पिर जो सुन दो सुनने अब कौन किसकी बात पकड़ ले ये देखने की बात होती है और कई बार क्या होता है जब आपका आइकोनिक जिसको आप रिस्पेक्ट देते हैं जब उस बात को कहता है तो उसका ज्यादा असर पड़ता है यही कारण है जो गुरू लोग है किसी का भी कुछ कह देते हैं तो तो यह क्या कहा जा रहा है उससे ज्यादा कौन कह रहा है वह बहुत महत्तु होता है देखिए मैं आपको एक कहानी सुलाता हूँ एक माताराम थी उनका लड़का खाना खाते बद फैलाता था वह बड़ी दुशी थी उन्होंने उसको डाटा जो कुछ भी कर सकती सब किया लेकिन उससे बच्चह बड़के अपड़किन और कोिस बड़के प्रवशिन नहीं Eight पूरी पीड़ा बताई तो उन्होंने का माताराम आज जो है मंगलवार है आप ऐसा करिए अंगले मंगलवार को आ जाईए तो हम इस बच्चे को समझा देंगे इसलिए बटे अंगले मंगलवार को पहुंची तो फिर पर जो है अच्छे से असन लगा कि उसको बिठाया और कहा विटे अंजो है देवता होता है उसको फेलाने से पहाप लगता है अनदेवता का हुता है इसलिए बेटे अन्न को फेलाया मत करूँ और चमतकार हो गया वो बच्चा सुधर गया तो अंगले मंगलवार को फिर जो हमाताराम पहुची कि मैं आपको धन्मात देने आई हूँ कि मेरा बेटा सुधर गया और साथ में मुझे एक जिग्यासा भी है कि इतनी ही बात कहनी थ आपको तो आपने मुझे दो मंगलवार क्यों परिसाल किया तो उन्होंने का मताराम मुझे लग रहा था कि एक सब्ताय में मैं अपने आपको सुधार हो गया तो जब आप दूसरे मंगल को आई तो मुझे लगा कि हमें सुधार तो 90% आ गया है 10% कमी अभी रह गई है तो जब चुकि मुझे कमी थी इसलिए मैं जो है इसको उप्दिष देने के इसको समझाने की मेरी काबिलियत नहीं थी इसलिए मैंने एक सब्ताय का समय और मागा और 15 धिर में जब मैं सुधर गया तब मैंने उससे समझा दिया और मेरी बात का उसके उपर असर भी हो गया तो यही बात है कि कौन कह रहा है ये बहुत माइने रखता है और उसकी कथनी और करनी में फरक नहीं है तो उसका इंपेक्ट भी आएगा इंपेक्ट और इस बात का भी हमको ध्यान रखना है कि कहते हैं ना कि रसी जो है मुलायम होती है लेकिन यदि लगातार हम अपने प्रयासों में लगे रहें तो वो भी निसान छोड़ती है लेहाजा हमें हार नहीं मानना है हमें अपने डिटर्मनेशन से लगे रहना है और हमें जो है ना जरूर सफलता मिलेगी अज़ कल तो बैसे हैं अज़ कल तो बैसे भी घर के पेरेंट्स की बच्चे बात नहीं मानते हैं और इसी टाइप थे आप हम लोगों में भी आपस प्रावलाम है कि उनकी कथनी और करनी में फरक होता है खुद खुद फूकेंगे और कहेंगे सिगरेट मत पियो खुद धारू पियो तो उसकी कौन बात मानेगा इसमें सरही स्र्थ टावी है गाउं का जोगी जोगिया आनगाउं का से दोता है तो थोड़ा सा इधर उधर वालों की बदद भी लेने पड़ती है इसलिए वो सभी तरह से सामधाम दंडवेद इसी को कहते हैं सर्थ किया आप लोगों को